नमस्कार, मेरा नाम Gyaneshwar है और आप देख रहे हैं Live Cities. देखिए, आज फिर से बिहार पब्लिक सर्विस कमीशन के एक और कारनामे का खुलासा करने जा रहा हूं, जिसे स्वयं बिहार पब्लिक सर्विस कमीशन ने स्वीकार भी लिया है। लेकिन इस खुलासे के पहले आपको स्टेटस रिपोर्ट दे दूं डॉक्टर Ram Kishore Singh के बारे में, जो बिहार लोक सेवा आयोग के मेंबर थे और जिन पर आरोप लगा था या आरोप लगा है कि वे 25 लाख रुपए में डीएसपी की कुर्सी बेच रहे थे। एफआईआर दर्ज हुए भी 15 दिन हो गए हैं। निगरानी अन्वेषण ब्यूरो ने प्राथमिकी दर्ज की है, लेकिन मेहरबानी इतनी कि अब तक न पूछताछ हुई है और न गिरफ्तारी की प्रक्रिया बढ़ी है। हाँ, इस बीच उनके इस्तीफे को सरकार ने स्वीकार लिया है। तो देखना ये होगा कि Ram Kishore Singh को कितने दिनों तक छूट मिली रहती है, क्या वे भी दूसरे बड़े अभियुक्तों की तरह कहीं से बेल का जुगाड़ कर लेते हैं और आज़ाद रहते हैं। तो ये Ram Kishore Singh का स्टेटस था। अब आपको हम नए खुलासे की ओर ले चलते हैं। तो आज बिहार लोक सेवा आयोग मतलब बिहार पब्लिक सर्विस कमीशन ने एक परिणाम को, मतलब एक परीक्षा फल को संशोधित किया है और यह संशोधन पटना हाईकोर्ट के दिशा निर्देश ऑर्डर के अनुसार हुआ है। ये नतीजा आज प्रकाशित किया गया, संशोधित नतीजा। जो ये नतीजा है ये असिस्टेंट Professor ज्योग्राफी की नियुक्ति में हुई गड़बड़ी को इंगित करता है। देखिए, बिहार लोक सेवा आयोग ने बिहार के विश्वविद्यालयों के तहत जो अंगीभूत कॉलेज हैं, कंस्टिट्यूएंट कॉलेज हैं, उनमें असिस्टेंट Professor ज्योग्राफी की नियुक्ति के लिए एक बहाली निकाली थी 2014 में, जिसे BPSC का विज्ञापन संख्या पचपन बटा दो हज़ार चौदह कहा जाता है। अब समय देखिए, विज्ञापन निकलता है बहाली के लिए 2014 में, फिर परीक्षा होती है और रिजल्ट आता है आगे 28 जुलाई 2017 को। मतलब विज्ञापन के प्रकाशन, परीक्षा के संचालन और नतीजे आने में ही तीन साल का वक्त लग जाता है। आप समझ सकते हैं कि क्या लेट लतीफ़ी है बिहार लोक सेवा आयोग, बिहार पब्लिक सर्विस कमीशन में। खैर, जब 28 जुलाई 2017 को नतीजा आया और बिहार लोक सेवा आयोग ने सफल अभ्यर्थियों की सूची जारी की, तो इस सूची में गड़बड़ियां इंगित की, गड़बड़ियां पकड़ी जो परीक्षा में शामिल अभ्यर्थी थे और जिनका चयन नहीं हो पाया था। कुल वैकेंसी थी 107, 107। तो इस प्रकाशित सूची के जो नतीजे आए जिनके आधार पर बहाली हुई, उनके खिलाफ प्रशांत कुमार एक अभ्यर्थी थे जो परीक्षा में शामिल हुए थे, अंतर्वीक्षा में शामिल हुए थे, वे हाई कोर्ट चले गए, जिनका रोल नंबर था double five zero one zero two six two. तो इन्होंने 28 जुलाई 2017 को बिहार लोक सेवा आयोग द्वारा प्रकाशित नतीजे को चुनौती दी और कहा कि इसमें गड़बड़ी है, मेरा सिलेक्शन होना चाहिए था, लेकिन बिहार लोक सेवा आयोग की गड़बड़ियों के कारण मेरी नियुक्ति नहीं हुई, फेल को पास कर दिया गया और पास को फेल कर दिया गया। तो कोर्ट में, पटना हाई कोर्ट में यह मुकदमा दो साल तक चलता रहा। अब देखिए, प्रशांत किशोर 2014 की बहाली के लिए परीक्षा देते हैं, 2017 में नतीजा आता है, फिर उन्हें हाई कोर्ट की शरण में जाना पड़ता है और 2019 में हाई कोर्ट का आदेश आता है। तो पाँच साल, पाँच साल तो जो कैंडिडेट है उसका ऐसे ही गुजर गया बिहार लोक सेवा आयोग के कारण। तो इस पर पटना हाई कोर्ट ने 22 जुलाई 2019 को अपना आदेश दिया प्रशांत कुमार की याचिका, जिसे हम C W J C one eight one eight six oblique two zero one seven मतलब 2017 के रूप में जानते हैं। और पटना हाई कोर्ट ने ये पाया कि बिहार लोक सेवा आयोग ने जो परीक्षा पर प्रकाशित किया था वह गड़बड़ था, गड़बड़ी थी। प्रशांत कुमार का सिलेक्शन होना चाहिए था, लेकिन उनका सिलेक्शन नहीं किया गया और उनकी मेरिट को दरकिनार कर, मतलब पास को फेल कर एक दूसरे अभ्यर्थी को पास कर दिया गया। तो बिहार लोक सेवा आयोग ने कहा कि आप प्रशांत कुमार की बहाली को सुनिश्चित करिए। तो आज इसी सिलसिले में देखिए, पाँच साल की प्रक्रिया के बाद अब तो कितनों की उम्र खत्म हो जाती है, तो पाँच साल की प्रक्रिया के बाद आज बिहार लोक सेवा आयोग ने असिस्टेंट Professor ज्योग्राफी के रिजल्ट को फिर से प्रकाशित किया है, जिसमें प्रशांत कुमार, जिन्हें जुलाई 2017 के नतीजे में फेल कर दिया गया था, उन्हें चयनित अभ्यर्थियों की सूची में शामिल नहीं किया गया था, आज उन्हें शामिल कर लिया गया है। लेकिन इसके लिए प्रशांत कुमार को कितना पसीना बहाना पड़ा, उन्हें हाईकोर्ट जाना पड़ा, उन्हें लंबी लड़ाई लड़नी पड़ी, उन्हें कितना खर्च उठाना पड़ा, इन सारी बातों को सोचिएगा, बिहार लोक सेवा आयोग की गलतियों के बारे में गौर कीजिएगा।
और हाईकोर्ट ने पाया कि सचमुच में प्रशांत कुमार के साथ बिहार लोक सेवा आयोग ने बेईमानी की थी। तो आज जो संशोधित नतीजा आया है उसमें प्रशांत कुमार का चयन कर लिया गया है। तो आप समझिए 2017 में जब नतीजे आ गए तो फिर लोग बहाल भी हो गए, उन्होंने दो साल तक वेतन भी उठाया, इन सारी सुविधाओं से, सीनियरिटी से भी प्रशांत कुमार वंचित रहे। तो आज उनकी बहाली फिर से हो गई है। बिहार लोक सेवा आयोग कहता है, देखिए मेरे पास वो कागजात जो संशोधित नतीजा है वो उपलब्ध है, कहता है कि double five zero one zero six two ये रोल नंबर था प्रशांत कुमार का। पहले इन्हें चयन की परिधि से बाहर रखा गया था, मतलब लोक सेवा आयोग ने बाहर रखा था, लेकिन अब हाईकोर्ट के डायरेक्शन के अनुसार, हाईकोर्ट के ऑर्डर के अनुसार इनका चयन किया जा रहा है और इनकी जो वर्तमान स्थिति अब होगी वो वीर कुंवर सिंह यूनिवर्सिटी के अंतर्गत पिछड़ा वर्ग कोटि के विरुद्ध इनका चयन किया जा रहा है। तो इस तरीके से प्रशांत कुमार लंबी लड़ाई के बाद असिस्टेंट Professor ज्योग्राफी हो गए हैं वीर कुंवर सिंह यूनिवर्सिटी में। अब देखिए प्रशांत कुमार के कारण और जो नतीजे प्रभावित हुए हैं, शैलेश कुमार हैं, इनका रोल नंबर है double five zero double one three zero two. पहले इनका चयन वीर कुंवर सिंह यूनिवर्सिटी में पिछड़ा वर्ग कोटि के अंतर्गत किया गया था, लेकिन अब इन्हें जय जयप्रकाश यूनिवर्सिटी के अंतर्गत पिछड़ा कोटि के विरुद्ध चयनित किया गया है। बोलेंद्र कुमार अगम, इनका रोल नंबर है double five zero one zero double eight seven, जो पहले जयप्रकाश यूनिवर्सिटी छपरा में चयनित किए गए थे, अब इन्हें तिलका मांझी यूनिवर्सिटी में चयनित किया गया है। और देखिए सबसे हैरत करने वाली बात, देखिए बिहार लोक सेवा आयोग की गलतियों के कारण क्या परिणाम भुगतना पड़ता है किसी कैंडिडेट को। मैंने आपको बताया कि प्रशांत कुमार का चयन होना चाहिए था, लेकिन उनके पास होने के बावजूद BPSC ने उन्हें फेल कर दिया। कोर्ट की लंबी लड़ाई के बाद हुए आज फिर से चयनित हुए हैं। तो जब ये चयनित हो गए और टोटल वैकेंसी 107 ही थी, तो किसी न किसी को एक को हटना था, छटना था। तो 2017 में जो नतीजे आए थे तो उस मेरिट लिस्ट में सबसे अंतिम पायदान पर थी आरती कुमारी। इनका रोल नंबर था double five zero one four three two three. तो आज जो नतीजे संशोधित किया गया है उसमें आरती कुमारी के चयन को रद्द कर दिया गया है। बताइए, जो 2017 में 2014 की बहाली निकली, फिर परीक्षा हुई, 2017 में नतीजा आया और आज 2019 में आरती कुमारी को नौकरी से हाथ गंवाना पड़ रहा है। इस संशोधित नतीजे में आयोग ने कह दिया है कि आरती कुमारी, जिनका चयन 2017 में तिलका मांझी भागलपुर यूनिवर्सिटी के लिए किया गया था पिछड़ा वर्ग कोटे से, उन्हें अब बाहर किया जा रहा है। और इसके लिए सिर्फ बिहार लोक सेवा आयोग ने सिर्फ एक शब्द का इस्तेमाल किया है, सखेद। देखिए, आरती कुमारी का चयन कैसे हुआ और प्रशांत कुमार का चयन कैसे छूट गया, यह बात गौर करने वाली बात है। मैं ये नहीं कहता कि आरती कुमारी किसी भ्रष्टाचार में शामिल थी, गड़बड़ी और गलती तो BPSC की है, लेकिन प्रशांत कुमार, जिन्हें दो साल तक कोर्ट की लड़ाई लड़नी पड़ी अपनी बात को सही साबित करने के लिए, उनकी सीनियरिटी पीछे गई, उनका वेतन पीछे गया और आज नौकरी मिल रही है, उन्हें खुशी हो सकती है। लेकिन आरती कुमारी, जिनकी नौकरी आज जा रही है, वो किस गम में होंगी, इस बात को भी सोचिए। और पक्का मानिए कि अब आरती कुमारी भी पटना हाई कोर्ट जाएंगी, कोर्ट में लड़ाई लड़ेंगी। आरती कुमारी ने दो साल तक नौकरी की होगी, दो साल तक वेतन उठाया होगा, सब कुछ किया होगा और इसके बाद उन्हें नौकरी से हाथ धोना पड़ रहा है। तो ये क्या मजाक बन गया है बिहार पब्लिक सर्विस कमीशन का, यह गौर करने वाली बात है। देखिए, जो अभी जो आरोप प्रत्यारोप चल रहे हैं और कहा जा रहा है कि साक्षात्कार में विशेष रूप से भ्रष्टाचार होता है, पैसों का लेन देन होता है। अभी कुछ दिनों पहले BPSC एंड बीएसएससी मोर्चा एक बड़ा ग्रुप है Facebook पर, उनके एक मॉडरेटर दिलीप कुमार आए थे Live Cities के स्टूडियो में और उन्होंने बात कही थी कि देखिए, आप इतना तो कर ही सकते हैं कि जो इंटरव्यू आप लेते हैं उसे यदि आप ट्रांसपेरेंट बनाना चाहते हैं, पारदर्शी बनाना चाहते हैं, तो आप उसकी वीडियोग्राफी करा दीजिए, इसमें कोई समस्या भी नहीं होनी चाहिए। यदि आप वीडियोग्राफी करा देंगे तो बाद में क्या गलत क्या सही इसकी समीक्षा आप कर सकते हैं। लेकिन यह निर्णय बिहार लोक सेवा आयोग लेगा, मुझे संशय लगता है, क्योंकि यदि निर्णय ले लेगा तो जो कुछ चल रहा है वह संभव नहीं हो पाएगा। तो ये सारे कारनामे बिहार लोक सेवा आयोग के सामने आए हैं। मुझे लगा कि आपको बताना चाहिए। आप ज़रूर समझे होंगे कि बिहार लोक सेवा आयोग में क्या चल रहा है और भी हम आगे आपको बिहार लोक सेवा आयोग के बारे में बताते रहेंगे। आप देखते रहिए Live Cities को। यदि अब तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर लीजिएगा। धन्यवाद।